20 days option trading challenge के एक और नए वीडियो में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज चैलेंज का दसवां दिन है। आज के दिन मुझे कितना का प्रॉफिट हुआ, कितना का लॉस हुआ, आइए मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले देखते हैं कि आज मार्केट कैसा ओपन हुआ। तो आज देखेंगे मार्केट जो है गैप अप ओपन देखने के लिए मिला, निफ्टी फिफ्टी में भी गैप अप ओपन देखने के लिए मिला और बैंक निफ्टी में भी गैप अप ओपन देखने के लिए मिला। तो आज का जो ट्रेड का प्लान था वो पुट साइड में प्लान था। तो मार्केट ओपन होते ही यहाँ पर एक पुट साइड का एंट्री बनाया गया। पता नहीं ये स्ट्राइक प्राइस सिलेक्ट करने में प्रॉब्लम मुझसे हो गया या फिर जो ब्रोकर है उसका दिक्कत हो गया। तो पहले जो ट्रेड में मुझे लॉस हुआ वो हुआ है सत्रह सौ साठ रुपये, लमसम सत्रह सौ साठ रुपये का लॉस हुआ है और चौवालीस हजार के पुट में काम किया गया था। किसमें काम किया गया था? चौवालीस हजार पुट में काम किया गया था। और टाइमिंग की बात करें तो नौ बजकर पंद्रह मिनट पर ही ट्रेड ले लिया गया था। तो पहले ट्रेड में मुझे काफ़ी बड़ा लॉस हो गया, तो उस ट्रेड से सिंपल ही एग्जिट कर दिया गया। तो ये आज का मेरा काफ़ी बड़ा मिस्टेक है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए। तो आपको भी मेरे मिस्टेक से सीखना चाहिए। आपको कभी भी मार्केट जैसे ही ओपन होता है वैसे ही आपको ट्रेड में एंट्री नहीं बना लेना है, आपको कुछ समय वेट करना है, उसके बाद से आपको ट्रेड करना है, जो भी प्लान है आपका सेटअप के अनुसार से काम करना है। तो ये मेरा पहला मिस्टेक था। तो इस ट्रेड से मैं तुरंत ही एग्जिट लिया। उसके बाद से आ, मेरा प्लान तो पुट साइड ही का ही था। तो फिर से मैं दोबारा जो है इसी में चौवालीस हजार चौवालीस हजार के बैंक निफ्टी में पुट में मैं एंट्री बनाया। तो इसमें मैंने एंट्री जब बनाया एक सौ छः रुपये पे मैंने एंट्री बनाया। टाइमिंग की बात करें तो इसमें जो है यहाँ पे मैं एंट्री बनाया नौ बजकर बीस मिनट पर। तो चलिए यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन लगा देता हूँ नौ बजकर बीस मिनट पे। इस कैंडल पे मैंने एंट्री बनाया हूँ। और टारगेट की बात करें तो टारगेट जो है मैं लमसम में यहाँ पे ये जो कैंडल है, ये जो कैंडल देख रहे हैं लगभग इसी कैंडल में मैं एग्जिट ले लिया हूँ। तो यहाँ पे मैं ऑप्शन के चार्ट पे मैं आपको बताता हूँ, जो प्रीमियम के चार्ट है मैं वहाँ पर आपको समझाने का प्रयास करता हूँ। तो यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हैं मेरा एंट्री जो था इस कैंडल पे था। यहाँ पे ये जो कैंडल आप देख रहे हैं इस कैंडल पे मेरा एंट्री था। बगल में आपको यहाँ पर पीएनएल जो है प्रॉफिट और लॉस देखने के लिए मिल जा रहा है। एक सौ छह रुपये पचहत्तर पैसे पे यहाँ पे एंट्री था और मार्केट यहाँ पे फॉल किया, नीचे जा रहा था, मेरा एसएल हिट नहीं हुआ और यहाँ से मार्केट जो है ऊपर जाने लगा। तो ये जो यहाँ पे बिग ग्रीन कैंडल है यहाँ पे, यहाँ पर जैसे गया मोमेंटम में मैं एग्जिट कर दिया। तो इस ट्रेड में मुझे पंद्रह सौ तैंतीस रुपये का बेनिफिट हुआ। और जो पहला मैं ट्रेड लिया था उसमें जो है मुझे लॉस हुआ था। तो ओवरऑल बात करेंगे तो इस ट्रेड में मुझे दो सौ छब्बीस रुपये पचास पैसे का लॉस ही हुआ है।
प्रॉफिट नहीं हुआ है। तो पहला ट्रेड जो मैं लिया था वह मेरा गलती था, उसी मिस्टेक की वजह से लॉस हुआ है। तो चलिए इसको एंट्री में कर देता हूँ कि आज के दिन मुझे कितना का लॉस हुआ है। तो सबसे पहले यहाँ पे बुक मैं ओपन कर रहा हूँ। ओपन करने के बाद से आज का जो दिन है उस डे को भी नोट मैं कर देता हूँ। उसके बाद से ट्रेडिंग चैलेंज का दसवां दिन है और इसमें जो है बैंक निफ्टी में ट्रेड बनाया गया था। उसके बाद से बताएं तो चौवालीस हज़ार के पुट में काम किया गया था, चौवालीस हज़ार के पुट में काम किया गया था। इसमें जो है चार लॉट से काम किया गया था। पहले दो लॉट से काम किया गया था, उसमें लॉस हुआ तो उसको रिकवर करने के लिए चार लॉट से लिया गया। आपको ऐसा नहीं करना है, ये काफ़ी रिस्की हो जाता है। तो आज जो है लॉस ही हुआ है दो सौ छब्बीस रुपये पचास पैसे का। तो इसमें भी मैं एंट्री कर देता हूँ दो सौ छब्बीस रुपये पचास पैसे।